बिएस क्राइम इंडिया न्यूज आप तक आपकी आवाज में आपका स्वागत है नमस्कार बिएस क्राइम इंडिया न्यूज की ओसे मैंने हाम इश्राराज चौदरी की खास ख़बर पर एक नज़र विकास कारियों के लेकर की गई शिकायत पर जांच टीम की मौजूदगी में दो पक्ष आपस में बिढ़े थाना जमनपायच शेत्र के अंतरगत गाउसी होरा में वर्तमान प्रदान देवेंद्र पहलवान पक्ष वजिला पंचायत सदस्य ओमकुमारी पक्ष आपस में बिढ़ गये जिसमें ओमकुमारी के पुत्र सुरेंद्र की गंबीर रूप से गाहल होने की खबर है जिला पंचायत सदस्य ओमकुमारी के पती रामवेर प्रदान का निदन होने से पहले अनेक त्वारा वर्तमान प्रदान देवेंद्र पहलवान की घपले की शिकायत की गई थी जिसकी जांच के लिए दिनांका 88-2018 को बिडियो राय वर डिडियो मतुरा गाउस यहोरा के पंचायत घर में पहुँचे उक्त प्रकरन को लेकर जब जिला पंचायत सदस्य ओमकुमारी के पुत्र से दूरबाशा के मात्यम से वार्ता की गई तो उन्होंने देविंद्र पहलवान पर आरोप लगाते हुए बताया की पूर्व में रामविर प्रदान द्वारा वरतमान प्रदान रेविंद्र पहलवान के घपले की शिकायत की गई थी जब टीम जांच के लिए पहुँची तो जिला पंचायत सदस्य ओमकुमारी वजिला योजना समीती के मेंबर सुरेंद्र भाया मौके पर जांच कराने के लिए पहुँचे लेकिन वरतमान प्रदान देविंद्र पहलवान द्वारा सुरेंद्र के चाकु गोद दिया जैसे तैसे सुरेंद्र वहां से जान बचा कर भागे गाउवालों ने उन्हीं छुपा लिया मौके से जांच टीम भी 9-11 हो गई उक्ति प्रकरन को लेकर जब सीयो सदर से भी दूरबाशा के माद्यम से वाता की गई तो उन्होंने बताया कि जिला पंचायत सदर से पक्ष की तरफ से कोई कंप्लेंट की गई थी जिसकी जांच के लिए अधिकारी मौके पर पहुंचे थी उसी समय गुंडों को लेकर वर्तमान प्रदान ने लोगों के उपर हमला कर दिया मुकदमा पंजिकरूत कर लिया गया है आपकी खबर आप तब पहुचाने के लिए आप जो शेयर और लाइक करते हैं उसके लिए हम आपके आभारी है देखते रहें बीएस कायम इंडियान नियूस नमस्कार